बॉलिवुट आक्ट्रेस आलिया भट इन दिनों अपनी फिल्म कलंग के प्रोमोशन में बिजी है वरुंधा वंसुनाक्षे सिन्ह और आधितर रॉयकापूर के साथ वो कई प्रोमोशनल इवेंट्स में जा चुकी है आलिया खुद तो हर इवेंट्स में शिर्कत कर रही है लेकिन मेंटली देखा जाया तो वो कहीं और ही है जैसा कि आप जानते हैं बॉलिवुट के गल्यारों में इन दिनों रनवीर कपूर और आलिया भट की रॉमांटिक केमिस्ट्री को लेकर काफी चर्चा है तो हुआ यों कि गलंग के प्रोमोशन के लिए एक इवेंट में पहुंची आलिया ने कुछ ऐसा कर दिया जिसका वीडियो काफी वारल हो रहा है इस वीडियो में जहां आलिया बातचीत में बिज़ी थी तो वहीं वरुन उनके बालों को चूपकर उनहें परिशान कर रहे थे ऐसे में आलिया उनहें मना करने लगी लेकिन खास बात तो यह है कि आलिया ने वरुन की जगह रनवीर का नाम ले लिया हाला कि उन्होंने रन्वीर का पूरा नाम तो नहीं लिया आधे में ही रुग गई लेकिन ये तो जाहिर है कि उनका इतना बोलना ही इस बात का सबूत है कि आलिया वहां होते वे भी mentally वहां नहीं थी और उनके इतना बोलते ही उनके साथ बैठे आदे तिर्सो नाक्षिय और वरुंस सभी हस पड़े और आलिया ने ब्लश करते वे अपना चेहरा नीचे कर लिया बता दे कि उनका ये विडियो खुब वारल हो रहा है साथ ये उनके फैंस को अब इंतजार है दोनों की शादी का वीते दिन हमने आपको बताया था कि बॉलिवर्ट आक्टियर रुशिक अपूर के भारत लोटने के बाद रनवीर आलिया की शादी की बात आगे बढ़ेगी अब बात करें दोनों के वर्क फ्रंट की तो बता दे कि दोनों ही अपनी फिल्मों के शूटिंग में बिजी है एक तरफ रनवीर अपनी फिल्म ब्रम मास्टर में बिजी है तो दूसरी तरफ आलिया की फिल्म का लंक रिलीज हो चुकी है जिसे दर्शकों की तरफ से बेहती शानदार रिस्पॉंस मिल रहा है वसे आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं कर दो रहा है झाल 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 झाल